Good morning students, welcome back. Today we will revise exercise C and D of model test paper first. Exercise C, write P for the food items obtained from plants and A for the food items obtained from the animals. वो फूड आइटम्स जो हमें प्लांट से मिलते हैं उस पर हमें पी लिखना है और जो फूड आइटम्स हमें एनिमल से मिलते हैं वहाँ पर हमें ए लिखना है। So let us start. Sugar. Sugar हमें कहाँ से मिलता है? शुगर हमें शुगर केन से मिलता है जो कि एक प्लांट है, तो इसलिए हम यहाँ पर पी लिख देंगे। एग, एग हमें एनिमल से मिलता है, हेन से मिलता है, तो हम यहाँ पर ए लिख देंगे। स्पिनच ये हमें प्लांट से मिलता है तो हम यहाँ पर पी लिख देंगे। बनाना प्लांट से मिलता है तो इसलिए हमने यहाँ पर पी लिखा है। मीट, मीट हमें एनिमल से मिलता है तो इसलिए हम यहाँ पर ए लिख देंगे। Exercise D, write T for the true statements and F for the false ones. जो स्टेटमेंट करेक्ट है वहाँ पर हमें टी लिखना है और जो स्टेटमेंट रॉन्ग है वहाँ पर हमें एफ लिखना है। First, the zebra crossing is used by pedestrians to cross the road. Zebra crossing का यूज़ पैदल यात्री रोड को क्रॉस करने के लिए करते हैं। तो जो पैदल चलने वाले लोग होते हैं वो रोड को क्रॉस करने के लिए जेब्रा क्रॉसिंग का यूज़ करते हैं। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है तो इसलिए हम यहाँ पर टी लिख देंगे, क्योंकि पैदल यात्री जो पैदल चलते हैं वो जब रोड को क्रॉस करने लगते हैं तब वो जेब्रा क्रॉसिंग का यूज़ करते हैं। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है, इसलिए हमने यहाँ पर टी लिख दिया है। Second, flats are temporary houses. Flats अस्थाई घर होते हैं, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है क्योंकि फ्लैट्स जो होते हैं वो अस्थाई घर होते हैं, परमानेंट हाउस होते हैं, तो इसलिए ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, इसलिए हम यहाँ पर एफ लिख देंगे। Third, people go to the hospital when they fall ill और गेट हर्ट। लोग हॉस्पिटल जाते हैं जब वे बीमार होते हैं या फिर उन्हें चोट लगती है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है क्योंकि हॉस्पिटल लोग तभी जाते हैं जब वे बीमार होते हैं या उन्हें चोट लगती है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है तो इसलिए हम यहाँ पर टी लिख देंगे। Fourth, a sack is made of concrete, steel etcetera. Sack concrete, steel आदि से बना होता है। ये स्टेटमेंट रॉन्ग है क्योंकि सैक वेस्ट मटेरियल का बना होता है।
बेकार चीज़ों से बना होता है। वो ईंट, सीमेंट, बालू से नहीं बना होता है। तो इसलिए ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, इसलिए हम यहाँ पर एफ लिख देंगे। Fifth, safety rules help us to avoid getting hurt. सुरक्षा के नियम हमें चोट लगने से बचाने में हेल्प करते हैं, सहायता करते हैं, यानी कि वो हमें चोट लगने से बचाते हैं। तो सेफ्टी रूल्स जो होते हैं, सुरक्षा के नियम, वो हमें चोट से बचाने में हमारी सहायता करते हैं, यानी कि वो हमें चोट से बचाते हैं। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है क्योंकि सेफ्टी रूल को जब हम फॉलो करते हैं तो हम चोट से बच सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है, इसलिए हम यहाँ पर टी लिख देंगे। तो स्टूडेंट्स, आपको एक्सरसाइज सी और डी रिवाइज करना है। Thank you.